साथियों को अनुज शर्मा का नमस्कार। दोस्तों, जैसा कि आज हम लोग देख रहे हैं कि क्वेश्चन प्रैक्टिस सामने रखी हुई है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, बड़ा स्टैंडर्ड क्वेश्चन लेकर के आया हूँ आपके सामने। और ये क्वेश्चंस जो हैं वो पीजीटीज़ के मैक्सिमम, ये बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने उठाए हैं। ये एक मॉडल पेपर है, उस मॉडल पेपर से उठाए हुए क्वेश्चंस हैं और ये बहुत ही अच्छे क्वेश्चन हैं। ये क्वेश्चन के चांस इनमें से मिलने के ज़्यादा हैं, इसलिए मुझे ये इम्पोर्टेंट लगा और मैंने आपके सामने ये चीज़ रख दी। तो दोस्तों, जितना कि मैं भी आपके सामने ही आप ही के मध्य का एक टीचर हूँ और मात्र एक छोटा शिक्षक हूँ, लेकिन आपकी मदद के वास्ते बस इतना काम कर रहा हूँ, तो इसको प्लीज़ सराहिएगा ज़रूर। जो क्वेश्चंस है वो जितना मुझसे हो पाता है वो कलेक्शन में कर देता हूँ आपके लिए, और जितनी भी पॉसिबिलिटीज़ हैं आपकी मेहनत के लिए वो मैं कर रहा हूँ। तो जैसा कि पहला क्वेश्चन आपके सामने, one of the modern method of the studying free radical is, यानी कि जो one of the modern method जो फ्री रेडिकल्स के लिए पढ़ा, मतलब फ्री रेडिकल्स को एक्सप्लेन करने के लिए, उसको समझने के लिए जो मेथड यूज़ किया गया है वो नाम याद कर लीजिएगा, chemically induced dynamic nuclear polarisation होती है, या फिर spin electron spin resonance spectroscopy होती है, ये स्पिन रेजोनेंस स्पेक्ट्रोस्कोपी भी बोलते हैं, ई एस आर बोलते हैं, या फिर सी I D N P बोलते हैं। तो इसमें ई एस आर तो दिख नहीं रहा है कहीं पर, लेकिन सी I D N P आपको ऑप्शन में दिखाई दे रहा है। तो इसलिए पहले का जो ऑप्शन है वो मुझे सी लग रहा है, तो मैं इस ऑप्शन को सी पे टिक कर रहा हूँ। इनके ऑप्शंस सभी मैंने लगा दिए हैं। अब प्लीज़ आप लोगों से एक थोड़ी सी रिक्वेस्ट है कि बहुत ज़्यादा क्या होता है कि समय आपके मैटर को कलेक्ट करना, मैटर को जो फैला हुआ बिखरा हुआ मैटर उसको इकट्ठा करना, आप तक पहुंचाना एक छोटी सी कोशिश है मेरी। मैं बहुत विद्वान तो नहीं हूँ, लेकिन आपके लिए एक छोटा गाइड की तरह ज़रूर काम कर रहा हूँ, आपके लिए एक गाइडेंस ज़रूर दे रहा हूँ। मैं नहीं कहता कि मुझे नॉलेज है, लेकिन फिर भी कलेक्शन ज़रूर कर रहा हूँ आपके लिए बहुत कुछ। The right order of stability of free radicals, जो राइट ऑर्डर है वो सभी दोस्त इस पर डिस्कशन कर भी चुके हैं ग्रुप में, बहुत सारे हमारे साथी जो है एक दूसरे की मदद भी कर रहे हैं जैसा कि मैं देख रहा हूँ। और चूँकि समय न होने के समय क्या है कि दिन भर बिज़ी रहता हूँ, इस वजह से दिक्कत है, अदरवाइज़ तो मैं भी आपके साथ समय दूँ। मुझे भी बड़ा अच्छा लगता है जब आप क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, मुझे भी लगता है मैं पेन उठाऊँ कैलकुलेशन करूँ, लेकिन क्या बताऊँ कभी रास्ते में होता हूँ, कभी कहीं होता हूँ, पेन उठाऊँ, इतना सोचने मतलब जैसे कैलकुलेशन करने में भी अच्छा लगता है, तो आप लोग कैलकुलेट करके भेजते हो, इसके लिए वेरी गुड, शाबाश। लेकिन मैं जितनी कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि समय पूरा दे रहा हूँ आपके पास, तो क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिएगा।
सेकंड का जो ऑप्शन मुझे आपको पता है टर्सरी सेकेंडरी और प्राइमरी होता है फ्री रेडिकल्स में, तो एक ही ऑप्शन है, बी वाला ऑप्शन सही जाना चाहिए। Benzoyl peroxide when heated to about 80%, तो आपको पता है ये जब बेंजोइल पेरोक्साइड को हीट करते हैं तो फ्री रेडिकल मैकेनिज्म, भाई बेंजोइल पेरोक्साइड जो, उम, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म को ही तो इनिशिएट करता है, इनिशिएटर है ना ये। तो the number of the unshared electron on the carbene, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। फोर्थ क्वेश्चन जो है बहुत अच्छा लगा मुझे। कार्बीन पे नंबर ऑफ अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हैं बताइए, आप लोग ही ज़रा बता दीजिए। अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन यानी कि जो शेयरिंग में नहीं है कार्बीन पे, वो कितने हो सकते हैं। तो आप कार्बन को जानते हैं ना, कार्बीन जो होता है वो जैसे कि ये आपने लिया, ये हो गया आपके 1 2 3 4 5 6, तो ये वाला जो होता है पेयर जो ऐसे करके हम लोग बना देते हैं वो कहलाता है अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन। तो उसी को हम लोग कार्बीन के नाम से जानते हैं। तो जो कार्बीन का अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है वो हम लोग अगर देखें तो इसका मतलब हुआ कि हमें फिर अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन दो, अगर पेयर की बात करें तो फिर भैया एक पेयर आ जाएगा, इसका मतलब आंसर इसका फिर कौन सा जाना चाहिए, फिर बी जाना चाहिए, फिर ये या तो दो इलेक्ट्रॉन लिखिए या फिर वन पेयर भी लिखा जा सकता है। तो ये चार क्वेश्चन मैंने आपके सामने रखे। अब मैं क्वेश्चन नेक्स्ट आपके सामने रख रहा हूँ, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। In the singlet and triplet states of methylene radical the unshared electrons are, यानी कि जो सिंगलेट है और ट्रिपलेट है, जब सिंगलेट होगा मिथाइल तो, तो फिर पहले पेयर्ड हो जाएँगे, और जब वो ट्रिपलेट हो जाता है तो फिर मतलब ट्रिपलेट नाम ही बता रहा है, बहुत कुछ इंडिया ऑड नंबर ही वो दिखा रहा है, तो इसका मतलब फिर जो है वो अनपेयर्ड। तो अब पेयर्ड और अनपेयर्ड का सीरीज़ तो मुझे केवल पाँच की डी ही दिख रही है, तो यही होनी चाहिए कि मैं ब-, बहुत ज़्यादा फालतू दिमाग लगाने की कोशिश नहीं करता हूँ, मैं केवल जिद ये अनुमान लगाता हूँ कि हिसाब लगाता हूँ कि आंसर की कहाँ से, तो कि ये चीज़ भी आनी चाहिए ना आपको कि खाली फालतू दिमाग क्यों लगाएँ, है ना। आपके अंदर भगवान ने दिमाग सभी को दिया है, कौन कितना यूज़ कर लेता है यही विद्वानता है और क्या है। Six many free radical reactions are initiated by, अब मैक्सिमम 99% बच्चा जो है वो बताइए भैया कौन सा लगा के आएगा, सब लोग बेंजोइल पेरोक्साइड लगा के आ जाएँगे, मैक्सिमम बच्चा लगा के आएगा, हाइड्रोजन पेरोक्साइड नहीं बेंजोइल, क्योंकि फ्री रेडिकल मैकेनिज्म लगता ही बेंजोइल पेरोक्साइड जैसा है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि छठे का जो आंसर आएगा वो हाइड्रोक्विनोन आएगा। मेटल तो ये तो मतलब ही नहीं होता, इन दोनों में कन्फ्यूजन है, यही आंसर हाइड्रोक्विनोन ही इनिशिएटर का काम करता है, ये मैं आपको बता दूं फ्री रेडिकल में। Reaction by the radical mechanism are not, देखिए कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, मैंने हमेशा कहता हूँ कुछ चीज़ें ऐसी ज़्यादा दिमाग ना लगाओ, उसे याद कर लो, चक्कर में ना फंसो ज़्यादा। Reactions by the radical mechanism are not, देखिए कोई भी रेडिकल मैकेनिज्म है वो या तो सी सी एल फोर से चलती है या फिर बेंजीन से चलती है या फिर क्लोरोफॉर्म से, पानी से नहीं चलती, ये बात ध्यान रखिएगा। तो सेवेंथ का जो ऑप्शन होना चाहिए वो डी होना चाहिए, यानी ये आंसर सही होना चाहिए। एट्थ वाला क्या है, the solvent amongst the carbocation, सॉरी सॉल्वेंट पढ़ दिया मैंने, स्टेबल कार्बोकैटायन। तो भैया जितनी लंबी चेन होगी स्टेबिलिटी डाउन होती चली जाएगी, स्टेबिलिटी उतनी ही कम हो जाएगी। जितना बेंजीन रिंग के पास में होगा का पॉजिटिव चार्ज उतना ही जो है ज़्यादा स्टेबलाइज हो जाएगा। तो इसका मतलब हुआ कि जो का ये है इन तीनों में अगर वो ट्राई वाली कंडीशन होती तो, तो अलग हो जाता। तो आप लोग ये समझ लीजिए कि फिर आंसर आपको पता है, सब बच्चे मेरे साथ ही जानते हैं कि आंसर फिर यही होगा जहां मैंने बना दिया बॉक्स। अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन पे आ जाते हैं कि नाइन क्वेश्चन का in an S N two reaction, S N two reaction में एक्चुअल में होता क्या है? एस एन भाई मुझे तो, मैंने तो जो पढ़ा है वो इन्वर्जन पढ़ा है, पूरा मॉलिक्यूल पलट जाता है, तो कंप्लीट इन्वर्जन आंसर ढूंढता हूँ। है, है देखिए है, हम आंसर ढूंढिए, ये ऑप्शन मत देखिए। आप लोग ऑप्शन देखने लगते हैं यार, ऑप्शन क्यों देखते हो भाई यार, ऑप्शन मत देखो, क्वेश्चन पे दिमाग लगा, टारगेट पे अटैक करिए। टेंथ क्वेश्चन जो है, टेंथ में for a reaction between alkyl halide O H increase the solvent polarity. जब एल्काइल हैलाइड पर ओ एच अटैक करेगा, सॉल्वेंट पोलैरिटी जब इंक्रीज करती है, तो मैं आपको बता दूं कि फिर इसका मतलब है कि आपने देखा कार्बोकैटायन बनना शुरू हो जाता है, मतलब वो पोलैरिटी डेवलप होना शुरू हो जाती है। और पोलैरिटी मैंने एस एन वन में पढ़ी थी, तो एस एन वन तो दो जगह दे रखा है, लेकिन इंक्रीज द रेट ऑफ, यानी एस एन वन रिएक्शन का रेट इंक्रीज कर जाएगा, तो आंसर फिर दस का यही होना चाहिए। अब हम लोग ग्यारहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Pick out the correct match, correct match करना है तो देखिए रोजनमंड में pick out the correct match, correct match incorrect match. Rosenmund reduction में तो भैया यहाँ P D B S O four भी होना चाहिए, तो, तो ये तो फिर करेक्ट नहीं है, मतलब गलत हो गया, तो ये भी गया। क्लीमेंसन में नहीं, जिंक मरकरी और अमलगम होता है। वुल्फ किश्नर में ये गलत हो गया, इसमें वही N H two N H two होता है, उसके बाद N A O C two H five होता है, तो ये भी गया। फिर एक ही ऑप्शन बचा, देखो अनु शर्मा ये भी लगा लेते हैं दिमाग ना कि दूसरा बचा फिर हम क्या लगाएं, यही लगाएंगे, पर तो सोचना भी ज़्यादा नहीं पड़ता है ना। यहाँ पर सी एल टू लगा देते तो पहला ऑप्शन यहाँ पर सी एल टू जाना चाहिए, दूसरा यहाँ पर साइनोबेंजीन बनना चाहिए, इस तरीके से ये साइनोबेंजीन बनना चाहिए। और मैं आपको बता देता हूँ कि इसका मतलब है लास्ट में जो है वो फिर कंप्लीट हाइड्रोलिसिस करा दें तो फिर ऑप्शन इसका ग्यारह का ऑप्शन जो है फिर बी जाना चाहिए। आप ग्यारह का ऑप्शन बी है, सी नहीं, एस, पहले एस सी एल क्यों ले लिया, पहले एस सी एल नहीं ले सकते हम लोग। ग्यारहवां का कोई ग्यारहवां है, दसवां है यार, ये मैंने पहले देख तो लूँ, नहीं बारहवां है यार, बारहवां ऑप्शन है। पहले सी एल टू है फिर एस सी एल का, हाँ नहीं ये है तो यार ये वाला ऑप्शन लगाइए ना, बी वाला ऑप्शन लगा दीजिए, ठीक है ना। तेरह के ऑप्शन में आ जाइए। तेरहवां क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है साथियों, तो तेरहवें क्वेश्चन पे जरा जोर लगा दीजिए, मज़ेदार क्वेश्चन है। The Hammett's equation in the organic chemistry relate the structure to both equilibrium constant and the rate constant. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन मुझे ये पता कि जे आर एफ में भी आया था, ये जेआरएफ का भी क्वेश्चन है, थर्टीन क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको लगा रहा हूँ। ये हमेशा ये बताता है कि पोजीशन जैसे आर्थो पैरा होती है तो वैसे ये मेटा पोजीशन को ज़्यादा रिएक्शन को प्रोसीड करता है और पैरा पोजीशन को। तो मैं ये ऑप्शन मेटा पैरा कहीं देखूँ फोटोकेमिकल रिएक्शन को तो बताता नहीं, फ्री ने, तो फिर ऑप्शन फिर पहला जाना चाहिए, यानी कि जो तेरहवां क्वेश्चन है इसका आंसर ए आएगा। अब देखो ये कितना बढ़िया क्वेश्चन है, इस पर लगाओ दिमाग। Select the most activity cleavage H B R. तो ये बताओ कि टूटता वो है जहाँ पर खिंचाव, टेंशन बहुत होती है। टेंशन किस में ज़्यादा है? टेंशन जनाब ये इपॉक्सी वाले में ज़्यादा है, दिख रहा है आपको ना भाई, ट्रायंगल वाले में ही तो ज़्यादा होगी ना स्ट्रेंथ, तो इसका मतलब हुआ ये फिर आंसर इसका ये हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये। Ethyl aceto acetate is prepared from the ethyl acetate by the, ये क्वेश्चन नंबर पंद्रहवा, और पंद्रहवें क्वेश्चन में आपको पता है कि इथाइल एसीटेट, इथाइल एसीटेट बनता है from ethyl acetate, ethyl aceto acetate यानी कि एस्टर बनाना है, तो मतलब फिर हम क्लेजन कंडेंसेशन लगा दें, तो इसका मतलब है हम लोग क्लेजन है इसमें कहीं ऑप्शन, हाँ दिख तो रहा है यार, सी लगाओ, कितना बढ़िया है। Which of the following ion will be most effective in an S N two displacement on the methyl bromide? Methyl bromide में एस एन टू, तो एस एन टू जो प्राइमरी करेक्टर ज़्यादा रखता होगा, तो प्राइमरी तो मुझे इसी में दिखाई दे रहा है, इसमें उतना नहीं है, फिर ऑप्शन ए लगाऊंगा मैं, मैं तो यही लगाऊंगा, बाकी दोस्त मेरे क्या लगाएंगे पता नहीं, आंसर मैं लास्ट में लगाऊंगा। कोई भी कन्फ्यूज़न लगे उसको इशू ना बना करके सॉल्व आउट सॉल्व करिए, क्योंकि आप लोग well educated post graduate plus आप लोग ने एजुकेशन में भी डिग्री ले रखी होगी, तो इसलिए आप लोग बहुत ही माइंड के बहुत बैलेंस्ड माइंड पर्सन है, इसलिए उसको क्या होता है ना, कोई छोटी चीज़ मिस्टेक कर अरे बोले सर ने तो यार ये कर दिया, नहीं होना चाहिए था, ऐसा नहीं है, आप भी बड़ा विद्वान लोग हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं भी आप में से ही। तो सेवनटीन का हम लोग ऑप्शन ढूंढ लेते हैं, which one of the following would react fast. N bromosuccinimide में मैं आपको बता दूं ये हमेशा जो अटैक करता है वो आपको मैं बता दूं कि ये एलाइलिक ब्रोमिनेशन के लिए प्रेफर किया जाता है, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म को चलाता है ये, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। और ये मोस्ट स्टेबल जो है फ्री रेडिकल बनाता है, इसका मतलब है फ्री रेडिकल जो बनाने की टेंडेंसी वो केवल फिर मीथेन में नहीं टॉलिन में ज़्यादा हो जाएगी। तो आंसर सत्रह का आप डी लगाइएगा। तो number Hofmann's rearrangement has an intermediate that is electri electronically similar to that in the, किस में होती है ये क्वेश्चन थोड़ा सा तिरछा, थोड़ा सा पेचीदा क्वेश्चन बना है, और ये बढ़िया क्वेश्चन तो हालांकि बढ़िया, लेकिन इसने पेच किया। तो हॉफमैन्स रीअरेंजमेंट जैसा ही एक रीअरेंजमेंट होता है जिसका नाम होता है बैकमैन्स रीअरेंजमेंट, बैकमैन्स, तो बैकमैन्स ऑप्शन फिर डी होना चाहिए, अट्ठारह का डी लगा लीजिएगा। अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड, अरे यार ये तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तो इसमें तो अल्फा बीटा ही मैंने जैसे ही देखा मेरे दिमाग में डायल सेल्डर रिएक्शन आ गई, तो मैं तो भैया इसका डायल्स देखूंगा ही नहीं, पढ़ूंगा ही नहीं, बचे हुए ऑप्शन ही नहीं पढ़ूंगा मैं तो।
The Claisen condensation is often used, ये भी नहीं पढ़ूँगा कि मुझे खूब याद है, कीटो वाला एक एग्जाम कीटो एस्टर टाइप का होता है, वह बीटा भी होता है, तो अब मैं इसका 20 का जो है ऑप्शन बीटा कीटो एस्टर ही ढूंढूंगा, तो बीटा कीटो एस्टर ये लगेगा 20 का ऑप्शन। उसके बाद 21 aldehyde and ketones react with alpha bromo, ये यानी कि जो क्वेश्चन है ये बहुत अच्छा मेटेलिक जिंक के साथ में रिएक्शन कराना है, तो फिर इसमें हम लोग बताइए, आपको याद होगा कि अगर मैं ऐसी रिएक्शन कराऊं तो एल्डिहाइड कीटोन के बीच में, अ, जो प्रोडक्ट बनने के चांस होते हैं वो एस्टर ही बनते हैं, लेकिन यहाँ पर ओ एच ग्रुप अटैच हो जाएगा क्योंकि ओ एच ग्रुप में ब्रोमो एस्टर अल्फा ब्रोमो बनाना है ना, तो जब भी ये जिंक मेटल यूज़ होता है तो ओ एच ग्रुप इसके अंदर रहेगा, तो मतलब बीटा हाइड्रोक्सिल एस्टर बनना चाहिए, यानी कि ऑप्शन इसका सी सही आना चाहिए। When two bromo octane of the specific, two bromo octane of the क्या है स्पेसिफिक रोटेशन इतना दिया है, converted into the alcohol under the low pH, first order kinetics are, आगे क्या है इसकी समस्या देखें, आगे क्वेश्चन पढ़ लें पूरा। Followed there is obtain two octane, तो भाई इसमें तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि जित-, जब भी ये कंडीशन क्रिएट हो तो conversion could be explained by, जितना भी कन्वर्जन होता है सब कार्बोकैटायन मैकेनिज्म से चलता है, कार्बोनियम आयन या फिर कार्बो, कार्बोकैटायन से चलता है। तो इट मीन्स कार्बोकैटायन या carbonium ion mechanism B option सही जाना चाहिए। In S N two reaction mechanism which one of the following the most reactive, और बहुत ज़्यादा रिएक्टिव जो होना चाहिए वो जनाब हमेशा प्राइमरी हैलाइड होना चाहिए, और प्राइमरी में इसमें दो हैं, ये सेकेंडरी है, ये लंबी चेन, ये मिथाइल, तो फिर प्राइमरी में भी एक मिथाइल वाली कंडीशन यानी कि बी लगाऊँ मैं ऑप्शन। जैसे आपने देखा ना पहले इथाइल आता है फिर हम लोग मिथाइल को प्रेफरेंस देते हैं, तो वो चीज़ मैं यहाँ पर आपको बताना चाह रहा था। तो 24 का ऑप्शन आपको, सॉरी मैंने ऑप्शन क्या लगाया, 21 वाले का ऑप्शन बी लगाया था, एस एन टू मैकेनिज्म, हाँ प्राइमरी और प्राइमरी के बाद मिथाइल आ जाता है, ठीक है। उसके बाद पच्चीसवां क्या चौबीसवां रिपीट कर गया क्या यार, तेईसवां हो गया, तेईसवां एस एन टू मैकेनिज्म, ठीक एस एन, अच्छा दूसरा एस एन वन, ये अपने आप करो यार। उन्होंने वो एस एन मतलब वो एस एन टू पूछा और नीचे ही एस एन वन लगाया, जिससे कि इंसान बहुत आसानी से, मैं इसके ऑप्शन मैंने आंसर लगाए हुए हैं लास्ट में, लेकिन आप लोग लगाएंगे तो मुझे भी बड़ा मज़ा आएगा, मुझे लगेगा नहीं आप लोगों ने मेहनत की है। तो 24 में आप लगाइएगा। If the rate of solvolysis of methyl benzoate in the given solvent is known and the appropriate reaction and substituent constant are known as the rate of solvolysis of methyl para nitro benzoate can be explained by, ये मैं आपको बता देता हूँ, ये आप याद रखिएगा कि ये हैमेट इक्वेशन, अभी हैमेट इक्वेशन पे एक मैं क्वेश्चन भी आगे कराऊंगा, वो आपको बताऊंगा कि हैमेट इक्वेशन क्या होती है। हालांकि ये हैमेट इक्वेशन अभी तक मैंने नहीं देखी पीजीटी में, लेकिन ये क्वेश्चन इसमें लग गया है तो मैं आपको बता दूंगा फिलहाल। द कन्वर्जन ऑफ द ये ग्रुप जो है वो जिंक अमलगम, यार ये तो दुनिया जानती है कि जो ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। और ये भाई मैं आपको ये पहले एक चीज़ मैं याद दिला दूँ, conversion of C O C S two C S two group is zinc, ये तो क्लीमेंसन रिडक्शन है। और यही इसी में अगर हाइड्रोजन लगा दें और एन ए और सी टू एच फाइव लगाते हो तो वुल्फ किश्नर रिडक्शन, तो सेम कन्वर्जन यानी एल्केन ही बनते हैं तो वुल्फ किश्नर रिडक्शन ही कहलाएगा, यानी आंसर 26 का भी मिल गया। ये तो रिएक्शन कोई बता देगा यार, इस रिएक्शन को मुझे भी नहीं बताना चाहिए, आप ही बता देंगे। ये रिएक्शन कर्टियस रीअरेंजमेंट रिएक्शन कहलाती है, ये कर्टियस रीअरेंजमेंट रिएक्शन कहलाती है। ये पढ़ लीजिएगा भाई सब, ये रिएक्शन पूछी जा सकती है कर्टियस रीअरेंजमेंट। इसमें क्या होता है दिख रहा होगा आपको ना, एजाइड दिख रहा है आपको, एजाइड है ना, ये किसमें कन्वर्ट हो रहा है, एमीन में कन्वर्ट हो रहा है, तो ये कहलाती है कर्टियस अरेंजमेंट रिएक्शन। इसके बाद हम लोग पहुँच लेते हैं the conversion of the pentene to pentane one, pentane one diol होना चाहिए, इज परफॉर्म्ड विद। अब आप ये बताओ कि वन पे ऑल लगा हुआ है तो फिर यार इसमें सोचना फिर कैसा, ये कौन सी है, ये हमारे पास हाइड्रोबोरेशन, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन रिएक्शन है, और फिर आंसर मैं सोचूँगा भी नहीं और लगा दूँगा इसका कौन सा पहला आंसर है ना। उसके बाद तो देखा ही नहीं मैंने। 28, which two methods from the among the following ring is use to generate benzene. देखो इसमें कितने लोग गलत लगा के आएँगे, मैं बता दूँ कि which two methods among the following are use to generate benzene ring. Benzene ring को जनरेट करने में कौन से दो मेथड यूज़ हो जाएँगे, तो मैं साथियों आपको बता दूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसके अंदर जो है वो दो मेथड में गलती है। अभी देखिए अधिक अधिकतर लोग क्या नीचे ऑप्शन दे रखे हैं ना, ए बी सी डी, ये आंसर है, यहाँ ध्यान रखिएगा आंसर नीचे दिया हुआ है, ठीक है, ये आंसर दिया हुआ है। तो इस आंसर में आपको दिमाग ये लगा देना है कि क्लोरोबेंजीन की सोडामाइड और लिक्विड अमोनिया से करोगे तो ये बेंजाइन मैकेनिज्म आपको पढ़ाई गई थी। एक तो ये है कि जनरेट बेंजीन रिंग और benzene with sodium in liquid ammonia, यानी कि बी ऑप्शन ए नहीं हो सकता, डिकम्पोजिशन ऑफ सोडियम कार्बोक्सिलेट, हाँ ये ऑप्शन हो सकता है, तो ए और सी है कहीं पर। Action of the benzoic acid, action of, of heat on benzoic acid, ये तो नहीं हो पाएगा। बेंजीन विद लिक्विड अमोनिया भी नहीं हो पाएगा, यानी आंसर फिर बी आना चाहिए। तीसवा क्या है, which one of the following can be easily synthesize by Diels Alder reaction. Diels Alder reaction की खास बात होती है कि उसके अंदर ये होता है कि जो डबल बॉन्ड होता है ना, जैसे कि ये वाली कंडीशन जो होती है, ऐसे आपने देखा होगा ये बॉन्ड इधर घूमेगा, ये जाके C H two double bond C H two में यहाँ अटैक करेगा आगे, तो यानी कि यहाँ पे बॉन्ड आ जाना चाहिए यहाँ पे, तो हमें तो यहीं दिख रहा है, हम तो आगे देखेंगे ही क्या है, फालतू दिमाग ना लगाओ, आगे चले जाते हैं फटाफट, है ना। उसके बाद ये रिएक्शन साफ दिख रही है, है ना, कौन सी है ये, सब्सटीट्यूशन रिएक्शन है और न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन है, तो इकतीसवें का फिर ये जाना चाहिए आंसर, लगा दूँ बहुत जल्दी। Which of the following is not a electrophile, तो जो बी एफ थ्री भैया जो है इलेक्ट्रोफाइल कैसे हो जाएँगे, इज़ नॉट एन इलेक्ट्रोफाइल, तो ये तो इलेक्ट्रोफाइल है ही यार। अनुज शर्मा क्या कर रहे हो, गलती कर रहे हो भाई यार।
ये तो इलेक्ट्रोफाइल ही है, B F three electrophile, H positive electrophile है, तो फिर यार ये एन एच थ्री क्या गंदगी फैला रहा है यहाँ बैठा हुआ, पहले ही ऑप्शन मनु शर्मा नहीं देख पा रहा हो यार, कैसी बातें करते तुम। चलो ए लगाओ, बच्चे कहेंगे क्या यार, the central carbon atom of the carbanion possess, ये central carbon atom of the carbanion possess, अब सबको क्या लगेगा यार दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, जैसे कार्बेनाइन है, ये मैंने कार्बेनाइन बनाया है ना, ये बनाया, तो अब ये सबको यही दिखाई देगा, लेकिन ना एक दो तीन चार पाँच छः, छः होगा, दिखे आपको? नहीं, नहीं दिखे जनाब। और यहाँ पर भाई बेन इसमें कितने होते हैं, ये हो गया आपका एक बॉन्ड, एक बॉन्ड, एक बॉन्ड, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, और एक इलेक्ट्रॉन से लिया एक, ये छः हो गए, पूरे ऑक्टेट पूरी हो गई इसकी, तभी तो ऑक्टेट ही तो पूरी करता है, तो central carbon atom of octet पूरी कर लेता है, और जब, जब ये ऑक्टेट पूरी कर लेता है तभी ये कंडीशन पैदा होती। तो इसका मतलब हुआ फिर आंसर क्या लगाऊं मैं, ऑक्टेट लगा दूं, तैंतीस का ऑक्टेट लगाओ यार, मेरे हिसाब से तो ऑक्टेट आगे भी कोई ऑप्शन दिया होगा, देखते हैं ज़रा क्या दिया हुआ है, नहीं नहीं होगा, मानता हूँ नहीं मैं। Which type of the mechanism involve by the combination of the tert butyl carbonium, अरे यार टर्ट ब्यूटाइल कार्बोनियम आयन में भी अनुज शर्मा दिमाग लगाना पड़ेगा, हम तो नहीं लगाते दिमाग, ये तो ट्वेल्थ वालों को खूब पढ़ाते हैं S N one reaction, S N one reaction, the mechanism of the dehydration of an alkene, dehydration of the alkene जब चलती है तो डिहाइड्रेशन ऑफ एल्कीन किस प्रोसेस के थ्रू चलती है जनाब, पता है डिहाइड्रेशन ऑफ एल्कीन में कार्बोकैटायन बनता है, पॉजिटिव आता है, तो कार्बोनियम आयन है कहीं आंसर, कार्बोनियम आयन नहीं है, ये है तो लास्ट वाला लगाओ डी। ज़्यादा दिमाग ना लगाया करो, तुरंत आंसर पे अटैक किया करो। चिड़िया की आंख देखो, चिड़िया ना देखो, उसकी पूंछ मत देखो कितनी सुंदर है। अधिकतर लोग चिड़िया की पूंछ ज़्यादा देखते हैं ना, उसी पूंछ के पीछे भागते रहते हैं। भैया आंखें देखो, आंखें नज़रों से बार करिए जनाब, है ना। Which out of these compounds under basic conditions undergo self addition to, अरे बढ़िया क्या यार गदर क्वेश्चन है, मजा हिला दिया क्वेश्चन ने। यानी कि which out of these compounds under basic condition self addition reaction, पता होगा एल्डोल, तो मतलब एसिटल्डिहाइड है ना। Next question, the following group of the reaction, इसमें ग्रुप रिएक्शंस पूछ डाली इन्होंने, कौन कौन से स्टेप चलना पड़ेगी ये पूछ लिया है इन्होंने। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन मैं आपको बता दूं कि जो पहली स्टेप है वो लॉजेंस रिएक्शन को बोली जाती है, लॉजेंस। दूसरी शायद कौन सी है देखें, दूसरी एजाइड वाली, हाँ कर्टियस है, है कोई लॉजेंस? देखो लॉजेंस तो सब में ही है, लॉजेंस कर्टियस, यानी कि बी ऑप्शन आना चाहिए। आखिर में आंसर सीट लगी जनाब, चेक कर लीजिएगा, मुझे भी चेक कर लेना, मुझे भी टेस्ट हो जाएगा मेरा भी और आपका भी हो जाएगा। Select the correct order of the effectiveness of the Lewis acid catalyst in the Friedel Craft reaction. Friedel Craft reaction में आपको पता है कि फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन के अंदर जो होता है वो A L C L three use होता है। नेक्स्ट पन्ने पे देखें, A L C L three तो सब में ही दे रखा है, तो नेक्स्ट पन्ना पहले सामने आया तब पता लगे। इसका पन्ना थोड़ा सा डिस्टर्ब हुआ है। A L C L three, F E C L three, B F three, यानी लुईस यानी वीक, ये तो जिंक क्लोराइड है, वीक हो जाएगा। सबसे अच्छा तो A L C L three होता है, तो मैं ऑप्शन फिर मैं डी लगाऊंगा भैया, मेरे बस का तो डी ही है।
ये ऑप्शन मतलब मैं 38 का डी ही लगाऊंगा भाई साहब। फॉर आपको एक चीज़ नेक्स्ट क्वेश्चन में electrophilic aromatic substitution proceed through, अरे यार ये तो दुनिया जानती कि इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन किसके थ्रू प्रोसीड करती है। मैं बताऊं या आप बताएंगे, बताइए। 39 छोड़ दूं आपके लिए, देखो मैं ऑप्शन दे रहा हूँ, फ्री रेडिकल तो होता नहीं पक्का, इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन बेंजीन का कोई इसमें ऑप्शन मतलब नहीं होता, तो इन दोनों में से एक ऑप्शन 50-50 करोड़पति खेल लीजिएगा, आंसर आपको मिल जाएगा यहाँ पर, ठीक है ना। 39 वाले में 50-50 खेल लीजिएगा। उसके बाद 40 वाले को अगर हम देखें तो 40 वाले में आपको डाइल्यूट एन ए ओ एच डाला गया है, और जनाब जब डाइल्यूट एन ए ओ एच डाला जाएगा तो फिर क्या होना चाहिए, ढूंढ लेते हैं। इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन होना चाहिए। बेंजाइन, एक बच्चे ने बेंजाइन मैकेनिज्म बताई थी मुझे, है ना, कि बेंजाइन इंटरमीडिएट कब बन जाता है, जब सोडामाइड यानी कि बेसिक करैक्टर उसके अंदर लगता है। तो यहाँ पर ओ एन ए आया है, ये देखिए ओ एन ए आया हुआ है, दिख रहा है आपको ना। तो ये ओ एन ए जो है वो कौन सी मैकेनिज्म के थ्रू लगेगा, ये मेरे सभी साथी जो ग्रुप बनाए हुए हैं उस ग्रुप के जानते हैं, तो मैं इसको शायद न बताऊं तो बढ़िया है, क्योंकि ये आंसर मेरे दोस्त लोग बता देंगे पक्का, ये बड़ा एक्सपर्ट है इस मामले में, मैंने देखा है। Conversion of the cyclohexene to cyclohexanol, यार ये भी मुझे नहीं बताना चाहिए, यानी कि 41 का ऑप्शन भी मुझे नहीं बताना चाहिए, क्योंकि हेक्सीन है, ऑल में कन्वर्ट होना है, तो ये तो दोनों है नहीं, हाइड्रोलिसिस नहीं, ऑक्सी यही होगा, फिर हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन रिएक्शन होनी चाहिए। मैच द कॉलम बहुत खेलते हैं ना हम लोग, match the transformation the list with name reaction, यानी कि क्या करना, match the transformation in the first, यानी लिस्ट फिर दो होंगी, फर्स्ट भी होगी सेकंड, ये तो आप लगाना। Diels Alder reaction, Friedel Craft Hofmann's, Reimer Tiemann, Fries rearrangement, ये क्वेश्चन फिर आप लगाएंगे जनाब, इसका आंसर मैं दिया है क्योंकि मुझे ये मैं हिंट यहाँ से दे रहा हूँ। ये देखो, ये तो डायल्स एल्डर दिख रही है आपको, ये आपको फ्रीडल क्राफ्ट दिख रही है, ये भी फ्रीडल क्राफ्ट है, ये हॉफमैन्स है, और ये आपकी हो गई कौन सी, रीमर टीमन हो गई। तो यह ऑप्शन है इसमें नहीं, रीमर टीमन में फ्राइज रीअरेंजमेंट, अच्छा रीअरेंजमेंट दो होते हैं ना, एक तो डायल्स एल्डर, तो डायल्स और फ्राइज में फिर गड़बड़ा जाएगा मामला। अच्छा वो बेंजीन नहीं था वहाँ, ओ एच था, मामला खतरे में आ जाएगा जनाब। तो ये तो आपके फ्रीडल क्राफ्ट थर्ड वाला ऑप्शन देख लीजिएगा, थर्ड वाले ऑप्शन में ये आपका अरेंजमेंट है, तो अब अरेंजमेंट एक ही दिया उसमें फ्राइज रीअरेंजमेंट दिया हुआ है, तो ऑप्शन जरा देख लीजिएगा और मिलान जरूर कर लीजिएगा क्योंकि बाकी तो सब सही है। अब इसके बाद आ जाइएगा क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट 43 पे, which of the following is true for the electrophilic aromatic substitution reaction. ये तो फिर इसमें आपको ध्यान रखना पड़ेगा, 43 वाला क्वेश्चन जो है इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ ये हो जाती है कि मैं आपको ये बता दूं इसमें कौन सा हैमेट रूल लग जाता है, और हैमेट रूल है K H K D is equal to one.
ये ध्यान रखना। हैमेट रूल फिलहाल अभी तक तो आया नहीं है, हैमेट रूल, हैमेट रूल अभी तक नहीं आया है दोस्तों, तो मुझे उम्मीद है कि आने के चांस कम है। The most stable diene among the following, बहुत स्टेबल डाइन कौन है? तो बहुत स्टेबल डाइन तो आप बता ही देंगे कौन होता है, ब्यूटा वन कॉमा थ्री डाइन होता है, डाइन चुड़ैल जो भी है। तो 44 का वन कॉमा थ्री ब्यूटा डाइन यानी कि मैं लगा देता हूँ, यही होता है, पक्का है। 45 pyridine undergoes electrophilic substitution, इस पर इंपॉर्टेंट लगा लीजिए, 2021 भी डाल लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है ये जनाब। और इसका आंसर मेरे सभी साथी बताएंगे कि इसका आंसर क्या होना चाहिए। इसका आंसर मतलब मुझे ये पता है कि अगर हम पोजीशन डालते हैं तो फिर बीटा पोजीशन जो होती है वही पोजीशन कामयाब होती है। इसमें अटैक जो होता है वो अधिकतर बीटा पोजीशन पर होता है। मैंने जितने भी हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड पढ़ा है उससे देख करके क्वेश्चन सॉल्व करिएगा, जल्दीबाजी ना करिएगा। Among the following acid which goes the fastest decarboxylation reaction, इसमें डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन बहन जी जहाँ लगी हो और कार्बोनाइल ग्रुप लगाओ, बस वो ढूंढ लेना, वही ऑप्शन मेरे हिसाब से सही होगा। मैं तो देखो ऐसा है, मैं एक कंसेप्ट पे चलता हूँ, उस कंसेप्ट कहलाता है कि आप इस तरीके से हिसाब लगाइए कि आपको आंसर ढूंढने में मदद हो जाए। तो ये 46 मैंने क्वेश्चन बता दिया। अब क्वेश्चन तो आपके लिए रख रहा हूँ, ये what will be the Birch reduction of benzoic, benzoic acid का अगर हम बर्च रिडक्शन करा दें तो फिर क्या पॉसिबिलिटीज़ बनेंगी, ये आपको बताना पड़ेगा, ठीक है ना। क्या कोई पेज तो एक्स्ट्रा नहीं पलटा है, लाइन से चले हैं ना हम लोग, ये ज़रूर देख लेना पड़ेगा। कोई पेज हमें लग रहा है मिस तो नहीं किया है, सभी पे कलम चला हुआ है, चला हुआ है, ठीक है। 1 2 3 4, एक दो उनतीस तीस बत्तीस छत्तीस सैंतीस अड़तीस, ठीक है। ये भी चला है पेज, इस पे भी पाँचवें पे भी चला है पेन, छठे पे भी चला है पेन, ठीक है। इसको आप ढूंढिएगा कि बर्च रिएक्शन में मैं आपको बता देता हूँ कि बर्च रिएक्शन में हमेशा पार्शियल बर्च रिएक्शन का रिडक्शन का मीनिंग क्या होता है, partial reduction of aromatic ring कहलाता है ये पार्शियल रिडक्शन। तो partial reduction of aromatic ring तो यहीं पर हो रहा है, ये ऑप्शन भी कंफ्यूज कर रहा है तो ये ऑप्शन भी लगाया जा सकता है। पार्शियल रिडक्शन दोनों में तो उसमें लग रहा है कि दो ऑप्शन हो गए हैं, लेकिन उम्मीद इसी ऑप्शन के सही होने की ज़्यादा है, ठीक है ना, ये बात ध्यान रखिएगा। उसके बाद which of the following reagent undergo the Reimer Tiemann reaction, ये तो दुनिया जानती है कि फिनॉल रीमर टीमन रिएक्शन देता है। तो लास्ट वाले ऑप्शन बता दिए, इसके बाद आंसर देख लीजिए जनाब। इस पूरी वीडियो में आपके पास आंसर भी मैंने लगा रखे हैं लास्ट में, ये आंसर है और इसके बाद जनाब ये आंसर है आपके सामने, ये ये मैंने 45 तक के आंसर लगाए हुए हैं। छियालीसवें का आंसर अगर आपको कन्फ्यूज़न कर रहा है तो छियालीसवें का आंसर आप यहाँ पर लिख लीजिए। छियालीस का क्या ऑप्शन था, बी ऑप्शन था, ठीक है। और जो लास्ट वाले क्वेश्चन है उनके आंसर मैंने आपको बता ही दिए हैं। तो दोस्तों कैसी लगी मेरी वीडियो, कैसे लगा मेरा आइडिया, ये क्वेश्चंस मैंने कुछ कलेक्ट किए और आप तक पहुँचाए। इन क्वेश्चंस के लिए आप ज़रूर मेरी वीडियो को दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा, जिससे कि आप तो पीजीटी क्वालिफाई कर ही जाएं, लेकिन आपके साथी भी क्वालिफाई करें। यही उम्मीद लेकर के मैं रोज़ नया सुबह आपके साथ में करता हूं और रोज़ सुबह आपको मिलता हूं एक नई वीडियो के साथ, सिर्फ इसलिए कि इन पंद्रह दिनों में आप उतनी दूरी तय कर लें जितनी दूरी लोग बरसों में तय नहीं कर पाते हैं। तो साथियों, ज़ोर शोर से लगे रहिए, मेहनत करते रहिए, छोटे-छोटे क्वेश्चनों से एक बड़ा समंदर भर दीजिए। यही कामनाओं के साथ मैं आपसे फिर मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, साथियों, गुड नाइट।